सभी प्रेस के साथियों का मैं अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी की ओर से और प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी की ओर से हारदी का भिननन करना चाहूंगा और हमारे साथ में बिराजे हुए प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के मीडिया सेल के चेर्मेन और अन्य हमारे सभी वरिष्ट कॉंग्रेस जनों के साथ में कॉंग्रेस की ओर से महंगाई और बेरोजगारी पर आज आपके साथ में ये प्रेस वारता रहेगी जैज जगनात के साथ अपनी बात को रखूँगा क्योंकि उडिसा जगनात पूरी से जाना जाता है मैं इस मौके पे कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार से बेरोजगारी और महगाई देश में बड़ी है एक समय था जब प्रधानमंत्री मोदी ने महगाई और बेरोजगारी मुक्त भविश्य का सपना देश को दिखाया था लेकिन ठीक इसके विप्रीत उन्होंने लोगों को रिकॉर्ड तोड महगाई और पेंटालिस वर्ष में सबसे बड़ी विरोजगारी की भयायवाई स्थिती में इस देश को डालने का काम किया और पिछले आठ वर्षों में जिस प्रकार से महंगाई और मुल्यवर्दी रही है उस पर मैं प्रकाश डालना चाहूँगा कि कैसे 2014 का और 2012 का हम एक तुलनात्मक डेटा सामने लाते हैं तो पता चलता है कि बेहताशा वर्षों महंगाई में इस देश में पिछले आठ सालों में हुई है हम जब बात करेंगे लपीजी की 2014 में जो 410 रुपे प्रती सेलेंडर लपीजी की रेट हुआ करती थी आज 2022 में बढ़कर के 153 से लेकर के और 1240 रुपे तक हुई है और जब वर्धी प्रतीशत में निकालेंगे तो ये वर्धी 156 प्रतीशत हुई है इसी परकार से पेटरोल पर जो 71 रुपे 2014 में प्रती लीटर पेटरोल हुआ करता था आज 2022 में ये बढ़कर के 95 से लेकर 112 रुपे प्रती लिटर है लोगों को दिख रहा है सामने हम लोग भी अपने गाडियों में डीजल पेटरॉल भराते हैं तो हमें भी लगता है कि आज हमको पैसा जादा देना पड़ रहा है ये पैटरॉल में जो वरदी है लगबग 40 प्रतीशत है डीजल में इसी प्रकार से 2014 में 55 रुपे प्रती लीटर डीजल हुआ करता था आज वही डीजल की कीमते 90 रुपे से 100 रुपे है और जब हम प्रतिशत में वर्दी की बात करते हैं तो 75 प्रतिशत वर्दी देश में डीजल में हुई है इसी परकार से जो एशेंशल कमोडिटीज हैं मतलब वो चीजें जो आम जन्ता की रोज की मर्रा में हम लोग काम में लेते हैं चाहे वो सरसों का तेल हो, गेहूं का आटा हो, दूद हो, हर चीज में वर्दी हुई है, 90 रुपे प्रती किलो दूद जो है सरसों का तेल हुआ करता था, आज वो 200 रुपे किलो है, वर्दी 122 प्रतीशत हुई है, गेहूं का आटा जहां 22 रुपे था, वो आज 35 से 40 रुपे है लगबग 81 प्रतीशत की वर्दी जो है यहूं के आटे में हुई है दूद जो 35 रुपे किलो 2014 में हुआ करता था आज जब 2022 की बात करते हैं तो दूद की कीमत 60 रुपे प्रती लीडर है जो 71 प्रतीशत की वर्दी दर्शाता है मैं इस मौके पर कहना चाहूँगा की जहां 2014 में प्रधान मंत्री नरें रमोदी सत्ता में आये थे तो उन्होंने केवल महंगाई को नियंतित करने की बात नहीं कही थी रोजगार की बात कही थी लेकिन आज जब हम बात करते हैं तो ये सरकार 2014 से लेकर के अब तक ना सर्फ बेरोजगारी में अन्यंतित रही है महंगाई पर भी इस सरकार का कोई न्यंत्रन नहीं रहा है और उनकी गलत नीतियों और धोकेबाजी की वज़े से आज देश के हालात बहुत ज़्यादा बिगर चुके हैं ऐसे में मैं कहना चाहूँगा कि जब 2019 का वक्त था जब चुनाव थे प्रधान मंत्री जी ने उस समय भी देश से वादा किया था कि हम लोग जो है खाद्यान दही लसी और चाच जैसी वस्तूओं पर जी एस्टी लागू नहीं करेंगे 2022 में इन ही वस्तूओं पर जी एस्टी लागू किया गया और आज जब हम बात करते हैं उसी 2019 के चुनाव की उस समय भी प्रदान मंत्री मोदी जी ने उजवला योजनाग की बात बढ़ चड़के की थी और उसके आधार पर उन्होंने वोट मांगा था आज हालात यह हुए जिस प्रकार से ब्रदी लपी जी में हुई है वही उजवला योजनाग का जो सेलिंडर है उसे भरने की शमता एक आम आदमी की नहीं है वो सेलिंडर खाली पड़े है उजवला योजनाग पूरी तरीके सेंगी फेल हुई है जिसके दंब पर इन्होंने 2019 में वोट मांगा था ऐसे में जब हम बात करेंगे उबुबोकता परिशान है आम जंता परिशान है उजवला योजनाग के वो लाभारती जो है वो भी आज परिशान है ये दो ही उधारन नहीं है देश में ऐसे अंगिनत उधारन है जो सरकार की विफलताओं को उजागर करते हैं सरकार पूरी तरीके से जो है विफल रही है हर कीमत पर खजाने को भरने की जो हताशा है इस सरकार की मोदी जी की मैं कहना चाहूंगा कि इसी के चलते इन्होंने अप्रत्याशित इंधन कर जो है देश के उपर थोपा है और भारतिय उपभताओं की क्रेय शक्ती को बहुत बड़ा आगात इसकी वज़े से लगा है पैट्रोल डीजल और रसोई गैस की जो वैश्विक कीमते हैं वो आज की तारिक में घटी है 2014 के बरस्पत लेकिन उसका लाब जो है आम उपभोगता को नहीं मिला है उस समय जो इंटरनेशनल पूल की कीमते थी वो कम थी आज उस समय जो कीमते थी वो बड़ी थी आज कीमते घटी है फिर भी उपभोगता को डीजल पैट्रोल और लपीजी के अंदर किसी भी प्रकार का जो है सहयोग कीमतों को कम करके नहीं मिल रहा है हम अगर कच्छे तेल की बात करेंगे मई 2014 में कच्छे तेल की कीमत 106 डॉलर प्रती बैरल थी जो पैट्रोल और डीजल की कीमते 71 और 55 रुपे थी जब इंटरेशनल पूल जादा था तब कीमते कम थी 2014 में आज इंटरेशनल पूल कम है तो कीमते बढ़कर के पैट्रोल और डीजल की 95 से लेके 112 पैट्रोल और 90 से लेके 100 डीजल है ये समझ के परह से साफ जाहिर होता कि सरकार अपने खजाने को भरने की कोशिश कर रही है इसी तरीके से LPG के हम बात करते हैं तो 2013-14 में जिस प्रकार से LPG की दर थी 881 डॉलर प्रती मिट्रिक टन वो घट करके 670 आज हो गया है लेकिन कीमतों के अंदर तीन गुना अजाफा हुआ है जहां 410 रुपे प्रती सिलिंडर LPG हुआ कर था था वो आज बढ़कर के 153 से 1240 तक है ऐसी परिस्तितियों में जो है देश में महंगाई के हालात कमर तोड महंगाई के हालात देश में बन गए हैं और आम नागरिक आम व्यक्ति जिसने महंगाई मुक्त भविश्य देखा था दिखाया गया था ये कहना चाहूंगा मोदी सरकार के दोरा वो आज ठागासा महसूस कर रहा है कच्छे तेल और रसोई गैस की इन ही इंटरनेशनल कीमतों के बावजूद जो है किस प्रकार के हालात देश में हैं ये किसी से छिपे वे नहीं हैं हम मोदी सरकार की दिशाविहीन नीतियों की जब बात करते हैं बेरोजगारी की इस्तिती को देखें तो एक विनाशकारी मोड देश ने ले लिया है जहां नोट बंदी और जल्दबाजी में लागू किया गया जियस्टी कर प्रणा ली इन तमाम चीजों से जहां एक और अर्थ विवस्ता पूरी तरीके से देश में चर्मरा चुकी थी वहीं दूसरी और सार्जोनिक उपक्रमों को भी बेचने का कार्य मोदी सरकार कर रही है और उसका सीधा फार्जा उनके सुएम के मित्रों को जो कौर्पोरेट मित्र हैं उनको मिल रहा है पूंज़ी पति मित्रों को वो उपक्रम हस्तानतरित किये जा रहा है सरकार की युवाविरोदी नीतियों के कारण केंदर सरकार में आज की तारिक में लगबग 10 लाख पद रिक्त पड़े हैं जो लगबग कुल सिकुरत पदों का 42 प्रतिशत है इसके तुरिक्त जहां हम लोग बात करते हैं एक विवेक शुन्य अगनी पत्थ योजना लागू की जिसमें युवाव के लिए रोजगार की संभावनाओं के साथ खिलवार करने का कारे इस सरकार ने किया जो सिर्फ रोजगार के शित्र में बेरोजगारों के साथ खिलवार ही नहीं है हमारी देश की शुरक्षा को खत्रा भी इस योजना से निश्यत रूप से है शस्थ रबलों में शामिल होने की कलपना और सपना देखने वाले बेरोजगार जो नौजवान हैं उन्हें क्या सरकार देगी किस प्रकार से ये हमारे देश के युवक युवतियों को चार साल के लिए सविधा के आधार पर नौकरी का प्रस्ताव दे करके क्या कहना चाते हैं ये देश के लोगों को समझेने की जुरत है जो किसी प्रकार की पेंशन की विवस्था या किसी भी प्रकार की कोई सुरक्षा की गारेंटी इस अगनी पत्थ योजना में नहीं है सरकार की इस इन विवेक हिन नीतियों के परिणाम निश्यत रूप से देश के लिए विनाशकारी है और लाखों युवा निराश होकर के नौकरी के बजार से पलायन कर रहे हैं ऐसी इस्तिती में जहां पलायन के बावजूद जो बीस साल से लेकर के चौबीस वर्ष की आईउ वर्ग के नौजवान जो लगबग बियालीस प्रतिशत युवा है वो चाहे वो पढ़ा लिखा है चाहे वो सना तक है या कोई पिएच डी की डिगरी प्राप्ट भी है वो लोग भी निमन स्तर की नौकरियों के लिए चपरासी स्तर की नौकरियों जहां पर कम पढ़ा लिखा होना भी चल सकता है ऐसी इस्तितियां पैदा हुई ही की वो लोग पढ़े लिखे लोग भी ऐसे ऐसे नौकरियों के लिए आवेदन कर रहे हैं देश के हालात किस तर करके बद से बद्तर हो चले हैं भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस पूरे देश में उन नौजवानों के साथ और देश की जनता के साथ कंदे से कंदा मिला करके खड़ी है और ऐसे वक्त पे जब हम बात करेंगे चाहे संसद से सडक तक की लडाई हो कॉंग्रेस ने अनगिनत ऐ किये हैं जो आम जनता की लडाई से जुड़े थे संसद में भी हम लोगों ने आवाज उठाई और शड़कों पर उतर करके राहूल गांदी जी के नेथरूत में अभी हाल ही में 5 अगस्त को हम लोगों ने कारिकरम किया था जिसमें हम लोगों ने संसद से विज्यपत तक जो है राश्टपती भवन जाने की बात करी थी और राश्टपती से मिलने की बात करी थी कि किस प्रकार से बेहताशा व्रदी महंगाई पर हुई है ऐसे में वहां रोका गया सांसदों को भी राहुल जी को तमाम कॉंग्रेस जनों को और उन्हें डीटेन किया गया पूरे दिन एरेस्ट रखा गया ऐसे में जहां देश हित में जनता की लड़ाई के लिए कॉंग्रेस हमेशा ततपर है मैं कहना चाहूंगा की पिछले जून दोजार एक्किस से लेकर के अब तक पूरे एक वर्ष के अंदर लगबग साथ देश व्यापी प्रदर्शन जो है देश की जनता के हितों के लिए उनके अधिकारों की रख्षा के लिए भारतियरे राश्टे कॉंग्रेस ने करने का क किया सोनिया गांदी जी के और राहूल गांदी जी के नेत्रिक्त में मैं इस मौके पर यही कहना चाहूंगा की जो सपना और जो वादा देश से भारतियरे जनता पार्टी की मोदी सरकार ने किया है वो अपने वादे को पूरा करने का काम करें पूरा करने का बीड़ा उठ ताकि देश के नौजवानों को और देश में बढ़ती हुई महंगाई पर लगाम लग सके और जो है देश के इन लोगों को जहां महंगी चीजे मिल रही है उब भोकताओं को जादा पैसा देना पड़ रहा है उन्हें राहत मिल सके और मैं अपील करना चाहूंगा कि हम लोग राष्टियस तरिये एक कारिकरम महंगाई पर हला बोल कारिकरम चार सितंबर को राष्धानी दिल्ली में रामली रामदान में करने जा रहे हैं देश हित में जनता को भी इस भारतिये राष्टिये कांगरेस के इस कदम के साथ में मिल करके लड़ाई लड़नी चाहिए ताक भारतिय राष्टे कॉंग्रेस के इस कारिकरम के साथ देश में चल रही सरकार को जुकना पड़े और महंगाई को कम करने के कदम ये सरकार उठाए नौजवानों को रोजगार देने के कदम ये सरकार उठाए ये मैं कहना चाहता हूँ इस समदर्ब में मैं चाहूँगा कि आप लोगों कि अगर प्रशन भी हो तो वो भी आप लोग करें इसके साथ लोकल यहां उड़िसा की एक बात और करना चाहूँगा जो बेरोजगारी से जुड़ी है मुझे आकड़े प्राप्त हुए है उड़िसा राज्य के सरकार में लगबग अब तक स्टेट गॉवर्मेंट में एक लाख बासट हजार पद जो है रिक्त पड़े हैं जिसमें सरकार किसी भी प्रकार का कोई कदम नहीं उठा रही है इन पदों को भरने के लिए इसमें 80,000 पद ऐसे हैं जो एंट्री लेवल से ही रिक्त हैं हालात रज्य के कैसे हैं ये आप लोग समझ सकते हैं मैं समझता हूं की ये लड़ाई सिर्फ भारते राश्टे कॉंगरिस के नहीं है ये लड़ाई आम जनता की है आप लोगों की भी है मीडिया की भी है ही जी पा रहे हैं देश की जनता की लड़ाई है सब को मिल करके लड़ाई को लड़ना है और इसमें आपका बहुत बड़ा योगदान मैं समझता हो की मीडिया का हो सकता है इस लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए और सरकार को जुकाने के लिए हम सब लोगों को एक जु तो निराद जाही जी, यह अद्रेस्ट नुवा नेल्ट, नो इन्वाइट कॉस्टिंस और रिक्वेस्टिंस और रिक्वेस्टिंस और प्रश्ण है अगर आख जी, आप ने खिर्शकार को इसना सरा खिर्शाइज किया, अगर सक्ता में आता है तो आप कुछ कमिट्मेंट कर रहा जाए नहीं, देखिए मैं इसमें बहुत साफ किया ना चाहूंगा, हमें परिक्षा देने की आवशक्तान नहीं है, क्योंकि हमने करके दिखाया है, जब इंटरनेशनल पूल हाई था, उस समय हमारी कीमते लो थी, जब कॉंगरेस सत्ता में थी, 2013-14 में, और उस वक्त हलात देश के बहुत इस्तिर थे, अर्थ व्यवस्ता शांदार थी, पूरे विश्मित भारत एक अलक नजरिये से अर्थ व्यवस्ता में देखा जाता था, आज पूरा उलट है मामला, जहां इंटरनेशनल पूल की कीमतें कम हुई है, वहीं महंगाई बढ़ गई है, ऐसे में निश्चत रूप से, कॉंगरेस जहां जा सत्ता में और कॉंगरेस देश में अगर सत्ता में आएगी, तो हम हमारे बादों पर अडिक रहेंगे, ये महंगाई निश्चत रूप से कम होगी, और देश की जनता को हम लोग वो महंगाई मुक्त भारत देंगे, जो भारते जनता पार्टी नहीं दे पाई है. शर्कार अबी भी इस पार पर अक्षिक अच्छत नहीं किया, तो इसके मतबर राट्शी सर्कार क्योंसे पूख दियर है, अगर महंगाई हो रहा है। देखिए मैं कहना चाहूगा कि महंगाई क्यों हो रही है? उस पर मैंने प्रकाश डाला पूरी तरीके से. क्यों महंगाई बड़ी है क्यों महंगाई हो रही है सरकार अपने खजाने को भरना चाह रही है वो चाहें तो डीजल पैटरोल एलपीजी के दाम कम करेंगे तो पूरी तरीके से पूरे देश में हर आवशक वस्तू की कीमते भी कम होंगी इसमें कोई दोड़ाय नहीं है राज्य सरकार अगर उनकी हां मिला रही है तो निश्यत रूप से वो मिले हुए है और यहां हमें सबजना होगा चाहे बेरोजगारी हो राज्य में या महंगाई की बात हो यहां लड़ाई लड़नी होगी आम जंता को भी कांगरेस के साथ-साथ सड़कों पर आना होगा महंगाई मुद्ध ही ऐसा है जो इसको सबको दिख राए दिख राए हो मैं चाहूंगा की आप लोगों का पूरा सन्हे और इसी तरीके से मिलता रहे और जिस तरह किससे देश में हालात है छिपेवे नहीं है अब आफ दे ट्रेक आफ दे ट्रेक हम लोग अगर बात करेंगे तो मैं समझता हूं की देश में मनमानी विवस्ताएं चल रही है संसद में अलोगतांत्रिक तरीके से अगर बिल पास हो सकते हैं तो महंगाई उनके लिए क्या चीज है आज जनता के वोट का रिटन नहीं मिल रहा है उसे अपनी भारते जनता पार्टी की मनमानी को जहलना पड़ रहा है